Hello everyone, good evening, नमस्कार। agriculture adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है मीनाक्षी राठी और यहाँ हम मिलते हैं अपनी FCI AG3 Technical की क्लास में। तो सो फार हमने इंसेक्ट की मॉर्फोलॉजी कवर कर ली है और आजकल हम इंसेक्ट की क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं। तो बच्चों को थोड़ा सा रेस्ट है क्योंकि मैम आजकल क्वेश्चन कम पूछ रही हैं, थ्योरी ज़्यादा पढ़ा रही हैं। So very good evening to all of you. So let's get started, करते हैं अपनी क्लास शुरू। लेकिन उससे पहले जो भी लोग हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। जिन लोगों ने अड्डा की ऐप डाउनलोड नहीं की है, they can download the app from the Play Store. Play Store में आप टाइप कर सकते हैं ADDA247, अड्डा 24/7, और आपके चैट बॉक्स में भी इसका लिंक गिवन है जो डायरेक्टली आपको वहीं पर लैंड करेगा, जिसके थ्रू आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप में आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं, जॉब अलर्ट्स मिलते हैं, एक्सक्लूसिव आर्टिकल्स मिलते हैं। साथ ही साथ इसमें आप अपने सब्जेक्ट रिलेटेड क्विज प्रैक्टिस कर सकते हैं। उठते बैठते खाते पीते क्वेश्चन तो प्रैक्टिस कीजिए, तभी सिलेक्शन होगा, है ना। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए काफ़ी अच्छा और हैंडी आइटम है। तो go in your Play Store and type Adda 24/7। बात करेंगे आपके बैचेस की, तो आपके बैचेस आपको पता ही है, FCI Technical का जो बैच है ये आपका थर्टीन जून से जो है शुरू हो रहा है, राइट। तो थर्टीन जून से आपका बैच शुरू हो रहा है एंड आपको पता ही है अस्सी परसेंट आज आपका ऑफ चल रहा है सभी लाइव बैचेस पर, चाहे आपका एग्रीकल्चर महापैक हो चाहे FCI AG 3 Technical हो, दोनों पर ही जो है अस्सी परसेंट का ऑफ चल रहा है। उसके बाद इसका प्राइस हो जाता है टू सेवन नाइन नाइन यानी कि दो हज़ार सात सौ निन्यानवे, और एग्रीकल्चर महापैक का प्राइस जो है रिड्यूस होकर हो जाता है छः हज़ार तीन सौ नाइन्टी नाइन यानी कि साढ़े छः हज़ार और सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ में जो है आपको ये बैचेस मिलते हैं। अगर आप कोड का यूज़ करते हैं, कोड क्या है? कोड है वाई फोर फोर एट और मेरा पेन बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं करता है, बिल्कुल आप जैसा बनता जा रहा है, है ना। आप लोग भी रिस्पॉन्स नहीं करते हैं, आप लोगों को भी एंटो और जेनेटिक्स और प्लांट ब्रीडिंग सब डिफिकल्ट लगता है, मेरा पेन भी रिस्पॉन्स नहीं करता है, ठीक है। तो एक्चुअली एक्चुअल प्राइस इनका काफ़ी हाई है, लेकिन अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे which is Y four four eight A, चार प्लस चार आठ होते हैं, ए फोर एग्रीकल्चर होता है, तो एटी परसेंट आपको इनके जब आप एनरोल करेंगे, अपनी साइट पर जाएंगे और ये कोड यूज़ करेंगे तो आपको एटी परसेंट ऑफ मिलेगा। तो आप चाहें तो अड्डा 24/7 के साथ जुड़ सकते हैं अपनी तैयारी के लिए। चलिए करते हैं अपनी क्लास को शुरू। आ, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, कुछ दिख रहा है ना? आ, क्या दिख रहा है? हेमिप्टेरा ऑर्डर दिख रहा है। तो हेमिप्टेरा ऑर्डर हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले और भी बहुत कुछ देखने वाले हैं। ओके, सो ये हमारी पहली ही स्लाइड थी। ओके, देन इट्स नाइस। तो चलिए चलते हैं हेमिप्टेरा ऑर्डर की तरफ। हेमिप्टेरा ऑर्डर हमारे लिए क्या कुछ लेके आया है, और इसको फिंगर से चलाना पेन से चलाने से ज़्यादा इजी हो गया है। चलिए, तो इसको पेन पसंद नहीं आ रहा है। आ, चलो तो शुरू करते हैं Hemiptera order. And very good evening to all of you. तो हेमिप्टेरा ऑर्डर का मतलब हेमी से ही समझ आ जाता है। हेमी का मतलब क्या होता है? हाफ, ठीक है। तो हेमी का मतलब क्या होता है? हाफ। और प्लूट्रॉन का मतलब क्या होता है? Wings, right. So half wings, hemi means half, pteron means wings. आप सभी को पता है पूरी की पूरी क्लासिफिकेशन विंग्स पर जो है बेस्ड है, यानी कि टाइप ऑफ विंग्स पर बेस्ड है ना, कैसे विंग्स हैं, विंग्स हैं नहीं है, पूरी क्लासिफिकेशन जो है इसी के ऊपर बेस्ड है आप सभी लोगों की। तो चलिए इसमें हेमिप्टेरा ऑर्डर में जो है आपके ट्रू बग्स आते हैं। ट्रू बग्स किस में आते हैं? हेमिप्टेरा ऑर्डर में आते हैं। तो इसमें क्या कुछ खासियत होती है? तो सबसे पहले हेमिप्टेरा ऑर्डर का एक सब ग्रुप होता है, सब ऑर्डर होता है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है हेट्रोप्टेरा, हेटेरोप्टेरा, ठीक है। हेटेरो मीन्स अलग, डिफरेंट, ठीक है। तो हेटेरोप्टेरा ऑर्डर जो है इसका सब ऑर्डर है। ऑर्डर के अंडर, ऑर्डर का नाम है हेमिप्टेरा, सब ऑर्डर का नाम है हेट्रो हेट्रोप्टेरा। लेकिन सब ऑर्डर याद करना आप लोगों के लिए बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, किसी एग्जाम में आपसे सब ऑर्डर नहीं पूछा जाता है, केवल ऑर्डर पूछा जाता है। ऑर्डर का लिटरेट मीनिंग है हाफ विंग्स, और इसमें ट्रू बग्स जो है आपका एग्जाम्पल होते हैं। बग के पिक्चर आप मेरे पीछे देख सकते हैं, this is a picture of a bug. Bug कैसे दिखते हैं, राइट right? तो इनमें आ, क्या क्या स्पेशलिटी है? Small to large, mostly terrestrial, some are aquatic. तो इंसेक्ट का साइज बहुत ज़्यादा बड़ा और छोटा हो सकता है, मतलब काफ़ी वेरिएशन मिलती है इस ऑर्डर में साइज के लिए। स्मॉल भी हो सकते हैं, लार्ज भी हो सकते हैं। साथ ही साथ ये धरती पर भी ड्वेल कर सकते हैं, टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं या फिर एक्वेटिक हो सकते हैं, यानी कि पानी में भी ये रह सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारी इनके पास साइज वेरिएशन भी है और हैबिटेट वेरिएशन भी है, धरती पर भी रह सकते हैं, कुछ एक्वेटिक भी होते हैं। तो ये इसकी जो है स्पेशलिटी नंबर वन है।
दूसरी क्या है, mouth parts are piercing and sucking types. इसके माउथ पार्ट्स कैसे होते हैं, पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप होते हैं, यानी कि पहले छेद कीजिए फिर दूसरे का खून पिए, खून नहीं लीफ सैप भी पी सकते हैं, ठीक है। So piercing and sucking type of mouth part है। विंग एंड विंगलेस दोनों टाइप के इंसेक्ट इसमें देखने को मिलते हैं, विंग्ड भी और विंगलेस भी। जिनमें विंग्स प्रेजेंट होता है उनमें फोर विंग जो है आ, आ, नीचे की तरफ से बेसली जो है थिक होता है और आगे की तरफ से एपिकली जो है मेम्ब्रेनस होता है, यानी कि हेमी इलाइट्रा टाइप होता है। Type of wings with pictures हम लोग पढ़ चुके हैं इंसेक्ट मॉर्फोलॉजी में। तो इसमें हेमी इलाइट्रा विंग्स प्रेजेंट होते हैं। हेमी इलाइट्रा, हेमी इलाइट्रा विंग्स कैसे होते हैं, ये पूरा जो विंग है इसका आधा पार्ट, आधा पार्ट तो जो है हार्ड होता है, स्केलेटनाइज्ड होता है, और आधा पार्ट मेम्ब्रेनस होता है, इसीलिए इसको हेमिप्ट्रा कहा गया है। हाफ विंग, यानी कि हाफ विंग तो हार्ड हो जाता है, विंग का काम नहीं करता है, उसकी प्रोटेक्शन का काम करता है, और हाफ विंग जो है मेम्ब्रेनस है जो विंग का काम करती है। तो इसके विंग्स कैसे होते हैं, हेमी इलाइट्रा टाइप के होते हैं, और इसीलिए इसका जो ऑर्डर नेम है वो क्या रखा गया है, हेमिप्ट्रा ऑर्डर रखा गया है। चलिए चलते हैं अपनी अगली स्लाइड पर। तो अगली स्लाइड पर हम क्या देखेंगे कि इनमें कुछ सेंट ग्लैंड्स या फिर स्टिंग ग्लैंड्स होते हैं। आप लोगों ने नाम सुना होगा ना स्टिंग बग का, है ना। तो इसमें कुछ स्पेशल ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं जिनसे स्पेशल सिक्रीशंस निकलते हैं। वो सिक्रीशन की वजह से इनमें से कुछ स्मेल आती है, गंदी स्मेल, अच्छी स्मेल, व्हाटएवर you scented भी हो सकती है, स्टिंग भी हो सकती है। So they are present which open near the hind coxae. Hind wing में जो है लेग में आपका कोक्सा प्रेजेंट होता है। जिनको नहीं पता, जिन्होंने मॉर्फोलॉजी की क्लास अटेंड नहीं की, तो लेग का जो ऊपर वाला सेगमेंट होता है उसे कॉक्सा कहते हैं। पीछे वाली कोक्सा के पास जो है ये ओपन होते हैं ग्लैंड्स, जिसके थ्रू इसका सिक्रेशन निकलता है। On the sides by ventral pores giving out unpleasant odour, और इसकी वजह से इसमें अनप्लेजेंट ऑर्डर आती है। कुछ स्टिंग बग्स तो ऐसे होते हैं जिनको आप एक बार टच कर लीजिए, पूरे दिन आपके हाथ से गंदी सी स्मेल आती है। जनरली बारिश के मौसम में ये आपको देखने को मिलते हैं। जब तक आप दो तीन बार साबुन से अच्छे से नहीं धोंगे आपके हाथों में वो स्मेल रह जाती है, इतनी स्ट्रॉन्ग स्मेल इनमें से आती है। Then ovipositor is small with two pairs of valves और well developed for inserting their eggs in plant tissue. तो ओविपोजिटर्स जो है इसमें बहुत ही वेल डेवलप्ड होता है, डायरेक्टली प्लांट टिश्यू के में जो है ये अपने लेग्स एग्स ले कर सकता है, ठीक है। तो ये भी इसकी स्पेशलिटी है। तो एग्स जो है इसके ये काफ़ी, अ, प्रोटेक्टेड एरिया में रहते हैं, जल्दी से ख़राब नहीं होंगे, कोई मार नहीं पाएगा, क्योंकि डायरेक्टली टिश्यू में एग ले कर सकता है। और इसमें मेटामॉर्फोसिस जो है सिंपल टाइप की होती है, बहुत ज़्यादा मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट नहीं होती, यानी कि एडल्ट और, अ, जो इसका लार्वल स्टेज है उसमें बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं होती, कुछ ज़रूरी मॉडिफिकेशन ही होते हैं। तो सिंपल मेटामॉर्फोसिस इसमें देखने को मिलता है। देन एनल सरसाई इसमें एब्सेंट होती है, ओविपॉजिटर वेल डेवलप्ड है लेकिन एनल सरसाई इसमें प्रेजेंट नहीं होती है। सो ये जो है इसके सात कैरेक्टर हैं हेमिप्टेरा ऑर्डर के। जो मेजर कैरेक्टर है वो याद रखिएगा दो है, एक तो इसके विंग्स जो है हेमी इलाइट्रा टाइप के होते हैं, दूसरा इसमें स्टिंग, अ, ग्लैंड्स या सेंट ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, जो पीछे वाली जो लेग्स होती है कोक्सा के पास ये ओपन होते हैं, ठीक है। तो ये है इसकी पूरी कहानी। चलिए तो अब हम इसके अंडर फैमिलीज पढ़ेंगे, कौन सी कौन सी फैमिलीज इसके अंडर आती है, हेमिप्टेरा ऑर्डर के अंडर कौन सी कौन सी फैमिलीज आती हैं। तो पहली फैमिली का नाम है पेंटाटोमिडी, ठीक है। तो पेंटाटोमिडी इसका नाम है। स्टिंग बग्स और शील्ड बग्स जो है इसी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। The pronotum is broad and shield shape. तो प्रोनोटम जो है इसका ब्रॉड और शील्ड शेप होता है, इसीलिए इसमें शील्ड बग्स आते हैं। तो शील्ड का मतलब क्या है, ऊपर से उसको कवर करके रखता है, शील्ड करके रखता है उसके जो प्रोनोटम होता है। सेक्यूटेलम लार्ज ट्रायंगल शेप का होता है, तो सेक्यूटेलम जो है बड़ा होता है, लार्ज होता है और ट्रायंगुलर शेप का होता है। Hemelytron corium large extending to anal margin, जो आ, आपका कोरियम है ये भी थोड़ा एनलार्ज होता है और एक्सटेंड करता है एनल मार्जिन तक, एनल मार्जिन तक वो एक्सटेंड कर जाता है, जनरली एनल मार्जिन से पहले पहले खत्म हो जाता है। Four pairs of odoriferous glands are present on dorsum of abdomen of the nymph. Odoriferous organ, odoriferous organ का क्या मतलब है? ऑर्डर देने वाले ऑर्गन्स, है ना। तो ऑर्डर यानी कि जो स्टिंग बग की जो स्मेल है किससे आती है? ऑडोरिफेरस ग्लैंड से आती है। Scent gland, sting gland, odoriferous gland सब एक ही बात है। तो ये जो बदबू इससे आती है, जिस सिक्रेशन की वजह से आती है, इसको ऑडोरिफेरी ग्लैंड, फेरस ग्लैंड कहते हैं। ओके, तो स्टिंग बग इस तरीके का जो है आपका दिखाई देता है और इसको छूते ही हाथ में काफी बदबू जो है आती है।
Then the eggs are usually barrel shaped with spines on the upper end. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। देखिए स्टिंग बग में केवल दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, सभी कैरेक्टर्स मैं आपको पढ़ा रही हूँ, व्हाट इज इम्पोर्टेंट मैं आपको साथ साथ बता रही हूँ, क्योंकि सारे कैरेक्टर्स आपको किसी भी फैमिली के याद नहीं रहेंगे, लेकिन उस फैमिली की पहचान करने के लिए हमें कुछ मेन कैरेक्टर्स को ग्रैब करना होता है ना। तो इसमें मेन कैरेक्टर क्या है, एक ही है, इसमें सेंट ग्लैंड्स या स्टिंग ग्लैंड्स या ऑडोरिफेरस ग्लैंड्स होते हैं, जिनकी वजह से ये बदबू मारते हैं, इनमें बैड ऑर्डर आती है। और दूसरा है इसके एग्स जो है बैरल शेप के होते हैं, ठीक है। तो एग जो है बैरल शेप के होते हैं और उनके ऊपर स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं, कांटे प्रेजेंट होते हैं, जो क्या करते हैं ऑफ कोर्स उनको प्रोटेक्शन देते हैं। तो कोई भी इंसेक्ट या कोई और ऑर्गेनिज्म उसके ऊपर आएगा, वो स्पाइंस उसको चुभेंगे तो वो उन एग्स पर फीड नहीं करेगा। तो इसके जो एग्स हैं बैरल शेप के हैं और उन पर स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल है आपके ग्रीन स्टिंग बग का एग्जाम्पल है, रेड पंपकिन बग का एग्जाम्पल है, कैबेज पेंटेड बग का एग्जाम्पल है, है ना। तो स्टिंग बग तो आपने पीछे वाली स्लाइड में देख ही लिया है, काफी गंदा सा दिखता है, लेकिन हमारा पेंटेड बग बहुत सुंदर दिखता है। तो क्योंकि नाम ही पेंटेड बग है भैया, इसको पेंटिंग करने का बड़ा शौक है, तो ये बिल्कुल ब्लैक शाइनी कलर का होता है और इस पर ऑरेंज कलर के जो है मार्किंग्स होते हैं, डॉट्स होते हैं। तो ये जो है आपका पेंटेड बग होता है, जो किस में पाया जाता है, अक्सर मस्टर्ड या क्रूसीफर फैमिलीज में पाया जाता है। तो क्रूसीफर फैमिली, कैबेज, रेडिश, ये जो क्रूसीफर फैमिली से बिलोंग करते हैं आ, उसमें जो है पाया जाता है, या फिर मस्टर्ड में ये पेंटेड बग पाया जाता है। दूसरा आपका रेड पंपकिन बिटल है, red pumpkin beetle, sorry beetle नहीं है, बग है, बिटल भी होती है। तो रेड पंपकिन बग जो है ये आपका जो है उसका फोटोग्राफ है। तो फोटोग्राफ से हमें चीज़ें थोड़ी सी याद रह जाती है। मैम ने ऐसी ऐसी सी फोटो दिखाई थी इसके अंदर, तो, तो ये वाला आंसर हो सकता है। So it makes our memory sharp with the eyes, क्योंकि आईज से जो हम देखते हैं वो हमें ज़्यादा टाइम तक याद रहता है। सो, uh, इनके बोटानिकल नेम्स भी याद करने हैं क्या? जी बिल्कुल याद करने हैं। यही एंटो का पार्ट है जो मुझे सबसे बुरा लगता है, तो मैं आपको क्या कहूँ, बट एक्चुअली एग्जामिनर अब ये नहीं बताना वो किस क्वेश्चन में ऐसा करने वाला है। सिंपल सा क्वेश्चन पूछेगा, आंसर भी आपको पता होगा, बट आपको साइंटिफिक नेम नहीं पता होगा उस चीज़ का, तो आप उसको मार्क नहीं कर पाएंगे। तो साइंटिफिक नेम जो है जनरली स्टोरीज बनाकर ही याद किए जाते हैं, सभी के फिर भी नहीं होंगे, I am sure जो मेरे जैसे बच्चे होंगे जिनको रटाफिकेशन नहीं आता है, लेकिन जितने आप याद रख सकते हैं या जो मेजर हैं, है ना, जिनके जो फेमस हैं एटलीस्ट उनके साइंटिफिक नेम आपको याद होने चाहिए। जैसे कि इनमें से अगर मैं बात करूं तो पेंटेड बग फेमस है, बगराडा क्रूसीफेरम इसका नाम है, इसीलिए क्रूसीफेरी फैमिली में आता है, है ना। तो आ, कुछ साइंटिफिक नेम तो आपको याद करने होंगे। पहले फेमस इंसेक्ट के याद कीजिए, जब वो याद हो जाए तब दूसरे इंसेक्ट्स को याद करने की कोशिश जरूर कीजिए। चलिए let's move to the another one, चलते हैं अगली फैमिली की तरफ। तो अगली फैमिली में क्या है कुछ खास, किस परिवार से ये बिलोंग करती है? सो, uh, इस फैमिली का नाम है मिरिडी फैमिली। क्या नाम है? मिरिडी फैमिली। तो ये मेरी फैमिली है, मिरिडी फैमिली है। तो इसमें मिरिड बग्स जो है एग्जाम्पल रहता है। So very simple, mirid bugs है, मिरिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो ये तो आप सभी को बहुत इजीली याद हो जाएगा। अब बात करते हैं इसके स्पेशल फीचर्स की, क्या-क्या इसमें स्पेशल फीचर्स हैं। सो, मीडियम और स्मॉल यूजुअली डेलिकेट इंसेक्ट्स इसमें होते हैं, या तो साइज में मीडियम साइज के होते हैं या स्मॉल साइज के होते हैं। बड़े ही लार्ज इंसेक्ट इस फैमिली में नहीं रहते। बहुत ही डेलिकेट इंसेक्ट है वो, uh, जो होते हैं ना बच्चे, धूप में नहीं जाऊंगा काला हो जाऊंगा टाइप्स, तो ये वैसे बच्चे हैं, डेलिकेट बच्चे हैं। तो uh, ये आपकी मिरिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। ऑसिलाई इसमें एब्सेंट होती है। ऑसिलाई यानी कि सिंपल आईज, तो सिंपल आईज जो है इसमें एब्सेंट होती है। और of course simple eyes absent है तो आपकी कंपाउंड आईज तो प्रेजेंट होंगी, देखेगा तो सही, बेचारा अंधा पैदा नहीं हुआ है, तो इसमें कंपाउंड आई प्रेजेंट होती है बट सिंपल आई इसमें एब्सेंट होती है। रोस्ट्रम इसमें चार सेगमेंट्स का होता है। Rostrum is about four segments, चार सेगमेंट का होता है। अब पूछिए रोस्ट्रम क्या होता है, कुछ बच्चों को पता होगा जिन्होंने मॉर्फोलॉजी की क्लास देखी होगी। तो माउथ पार्ट्स में ऐसे जो आपके माउथ पार्ट्स होते हैं जिनमें बीक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, देखिए इसमें कैसा माउथ पार्ट प्रेजेंट होता है हेमिप्टेरा में, sorry piercing and sucking type of mouth part present होता है। तो पियर्सिंग के लिए एक बीक लाइक स्ट्रक्चर बनता है, एक आ, मतलब थोड़ा स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर बनता है, निडल लाइक स्ट्रक्चर बनता है जो पियर्सिंग के काम आता है, राइट। तो इसको क्या कहा जाता है, इसको रोस्ट्रम कहा जाता है। और ये रोस्ट्रम किससे बनता है, लेबियम की मॉडिफिकेशन से बनता है, ठीक है। तो रोस्ट्रम इसमें चार सेगमेंटेड होता है। Majority live on plant juices, some On prey and some on arthropods. तो मेजॉरिटी जो है वो प्लांट जूसेस पर ही बिलोंग करते हैं, यानी कि प्लांट जूसेस प्लांट का सैप सक करते हैं और उसी पर जीवित रहते हैं। लेकिन कुछ जो है प्रे पर रहते हैं और कुछ आर्थ्रोपोड्स पर रहते हैं। तो प्रे यानी कि दूसरे इंसेक्ट या दूसरे एनिमल्स पर जो है ये फीड करते हैं। चलिए एग्जाम्पल है आपका tea mosquito bug which is Heloptelis antoni, ठीक है। तो एंटोनी को टी बड़ी पसंद थी, तो उसका एग्जाम्पल क्या है, टी मॉस्किटो बग। तो टी मॉस्किटो बग में एंटोनी आता है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप रिलेट करके थोड़ा बहुत, जरूरी नहीं है ना आपको, यू हैव एमसीक्यूज, एमसीक्यूज में आपको पूरा स्पेलिंग के साथ कुछ भी याद नहीं करना होता, ये ही एमसीक्यूज का फायदा होता है। नुकसान भी होता है कि समहाउ हमारी नॉलेज जो है कम ज़्यादा हो जाती है। जैसे कि आजकल हम टेक्सटिंग में इतने शॉर्ट वर्ड यूज़ करने लगे हैं कि हम रियल स्पेलिंग्स उनकी भूल गए हैं। बट फिर भी साइंटिफिक नेम के लिए तो मैं कहूँगी ये एडवांटेज है कि आपको पूरे पूरे नाम याद नहीं रखने पड़ते, आप उससे थोड़ा भी रिलेट कर लेते हैं तो टिक मार्क लगाने के लिए उतना काफ़ी होता है। चलिए then predator on rice brown plant hopper and इसका नाम क्या है, क्राइटोहाइनस। क्राइटोहाइनस जो है इसका नाम है, ठीक है। तो ये जो है आपका मिरिडी बग है, जो कि हमने शुरू में देखा था, मिरिडी फैमिली से बिलोंग करता है। चलिए moving to the next one, चलते हैं अपनी अगली स्लाइड पर। और ये इंसेक्ट तो बड़ा ही खूबसूरत लग रहा है, बड़ा ही कलरफुल लग रहा है। तो इसकी फैमिली कौन सी है, किस परिवार से ये बिलोंग करता है? तो इसकी फैमिली है पायरोकॉरिडी, पायरोहोकॉरिडी, ठीक है। तो ये जो फैमिली है इसकी क्या स्पेशलिटीज है, इसमें आपका रेड कॉटन बग भी आता है, ठीक है। तो ये जो है रेड कॉटन बग की ही तस्वीरें हैं। इस कॉटन बग को आप कॉटन के फील्ड में देखेंगे ऑफ कोर्स, लेकिन ये लेटर स्टेज पर आता है, जब अक्सर हमारी क्रॉप मैच्योरिटी की तरफ होती है तब ये कॉटन में देखने को मिलता है, ठीक है। तो अभी तो कॉटन के जून चल रहा है, एक दो महीने बाद आपको फील्ड में देखने को मिल सकता है। चलिए, they exhibit red and black coloration, इनमें रेड और ब्लैक कलरेशन प्रेजेंट होती है। ऑसिलाई फिर से इसमें भी एब्सेंट होती है, यानी कि सिंपल आई इसमें प्रेजेंट नहीं होती है। More branched veins and cells present in the hemielytra. Hemielytra में ज्यादा वेन्स प्रेजेंट होती है कॉटन बग वाले इंसेक्ट में, ठीक है। तो वेन्स इसमें ज्यादा प्रेजेंट होती हैं। Coxa is rotatory and tarsi, tarsi is three segmented. Coxa इसमें रोटेटरी टाइप की होती है। देखिए कोक्सा जो है लेग्स की पहली सेगमेंट होती है, जनरली ये फिक्स होती है, ये रोटेट नहीं करती है।
लेकिन इन बग्स में ये रोटेटरी टाइप होती है, यानी कि वो किसी भी तरफ मूव कर सकती है, रोटेटरी टाइप है। और जो टार्सस, अ, सेगमेंट है वो तीन सेगमेंट्स में डिवाइड होती है। अ, then इसका एग्जाम्पल है आपका डाइसकरस सेंग्यू, अ, cingulatus which is red cotton bug, ठीक है। तो, अ, साइंटिफिक नेम जैसे भी आप याद कर पाए, मैं खुद इन चीज़ों में कमज़ोर हूँ, so I can not motivate you, but you have to, क्योंकि कुछ जो फेमस फेमस होते हैं वो हमें याद करने बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। तो रेड कॉटन बग का साइंटिफिक नेम क्या है? डाइस्कर्स, ठीक है। तो ये रेड कॉटन बग है, मैंने शुरू में ही आपको बताया था, ये बहुत ब्यूटीफुल दिख रहा है। ब्यूटीफुल चीज़ों को अक्सर कहाँ रखा जाता है, कहीं ना कहीं उन्हें शोकेस किया जाता है, तो इसको सर्कस में किया जाता है। देखिए डरकस से सर्कस बन जाएगा, ठीक है। तो डायडर्कस, अ, में जो है सर्कस आपको याद आएगा। सर्कस में क्योंकि ये बहुत ब्यूटीफुल है तो इसको रखा गया है कुछ ना कुछ करवाने के लिए, तो ये रेड कॉटन बग का नाम है। स्टोरीज कितनी भी, अ, बुरी हो सकती हैं, विदाउट रीजन हो सकती हैं, आप अपनी स्टोरीज खुद बना सकते हैं, बट मेजरली बात क्या है कि आपको इनको याद करने के लिए रिलेशंस जो है अपने आप बनाने पड़ेंगे, कुछ ना कुछ उसको रिलेट करना पड़ेगा। चलिए चलते हैं अगली फैमिली की तरफ। तो अगली फैमिली का नाम है कॉरिडी फैमिली। कॉरिडी फैमिली में जो है आपका आता है leaf footed bug. Leaf footed bug यानी कि देखिए यहाँ पर इसके आप पैर देख सकते हैं, तो इसमें जो है ये वाला सेगमेंट यहाँ देखिए कितना, अ, फैला हुआ सा है, ये सेगमेंट भी जो है थोड़ा ब्रॉड होता है। तो ये लीफ फुटेड बग होता है, यानी कि इसकी जो ल-, फुट्स हैं वो एक लीफ की तरह चौड़े और, अ, पतले, जैसे कि लैमिना हो लीफ का, इस तरीके से बने हुए हैं, तो इनको लीफ फुटेड बग कहते हैं और ये कॉरिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। इसमें, अ, large long and narrow bugs आते हैं, यानी कि जो बड़े होते हैं साइज में, पतले होते हैं, लंबे होते हैं, इस शेप के बग्स ज़्यादातर इस फैमिली से बिलोंग करते हैं। इनमें जो एंटीना है वो चार सेगमेंट्स का होता है और इनमें ऑसिलाई प्रेजेंट होती है। देखिए अब तक जो हम फैमिलीज प्र-, अ, पढ़ रहे थे उनमें सिंपल आईज एब्सेंट थी, लेकिन कॉरिडी फैमिली में सिंपल आईज प्रेजेंट होती है। सो ये इसका स्पेशल फीचर है। हेड इनका नैरो होता है एंड शॉर्टर देन प्रोनोटम, और प्रोनोटम से छोटा होता है। हेमीलाइट्रा टाइप इसके विंग्स रहेंगे। Richly branched veins are present, और इसमें भी वेन्स जो है काफ़ी सारी प्रेजेंट रहेंगी। जो भी आपका मेम्ब्रेनस विंग है उसमें बहुत सारी वेन्स आपको देखने को मिलेंगी। Then in most of the species either or both the hind wing, femora और टीबिया may have leaf like dilations. तो ये जो है इसका ऑफ कोर्स मेजर फीचर है कि इसके फीमर और टीबिया में जो है आपको लीफ लाइक डायलेशंस देखने को मिलेंगे, लीफ लाइक शेप्स देखने को मिलेंगी। तो इस बग का नाम क्या है? लीफ फुटेड बग इसका नाम है। कॉरिडी फैमिली से ये बिलोंग करता है, ठीक है। So moving to the next one, हो गया याद Coreidae family, leaf footed bug. ये फुट्स आप भूलोगे नहीं, पिक्चर तो आपको याद रह ही जाएगी। तो लीफ फुटेड बग इससे याद रखना बहुत ही आसान है। चलिए moving to the next one, चलते हैं अगली क्लास, सॉरी अगली क्लास में नहीं चलेंगे, अगली स्लाइड पर चलेंगे। So let's move to the other slide. इसमें टार्सस जो है तीन सेगमेंट की प्रेजेंट होती है और meta metathoracic glands opening present होती है, यानी कि uh, जो मेटाथोरेसिक ग्लैंड्स हैं वो इसमें प्रेजेंट होते हैं, यानी कि थोरेक्स के मेटा रीजन में। देखिए थोरेक्स तीन रीजन में बटा हुआ होता है, प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स। तो ये ग्लैंड जो है मेटाथोरेक्स में प्रेजेंट होते हैं और इसमें आएगा आपका राइस गंधे बग एंड पॉड बग्स। तो राइस गंधी बग और पॉड बग जो है इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो लीफ फुटेड बग के साथ साथ इस फैमिली में और कौन कौन आता है? राइस गंधी बग आता है और पॉड बग्स आते हैं। राइस गंधी बग का नाम है लेप्टोकोर्सिक कोर्स कोरिसा। लेप्टोकोरिसा जो है आपके राइस गंधी बग का नाम है। और इसमें मुझे कोई स्टोरी याद आ नहीं रही है जो मैं आप लोगों को बता दूं, सो आप अपनी स्टोरीज बना लीजिएगा। चलिए moving to the other one, चलते हैं अगले पर, विच इज हेमिप्टेरा ऑर्डर। तो हेमिप्टेरा ऑर्डर में सब ऑर्डर है होमोप्टेरा, ठीक है। तो अब हम हेट्रोप्टेरा पढ़ रहे थे, अब हम होमोप्टेरा पढ़ रहे हैं, है ना। तो होमोप्टेरा ऑर्डर में आपके जो है अलाइक विंग्स आते हैं, यूनिफॉर्म विंग्स इसमें प्रेजेंट होते हैं, अलाइक विंग्स, यूनिफॉर्म विंग्स, है ना। इसके एग्जाम्पल हैं आपके जैसिड्स, एफिड्स, मिलीबग्स, व्हाइट फ्लाइज। तो अब बताइए फटाफट से मुझे इस इमेज में आपको क्या लगता है, जेसिड है, एफिड है, मिलीबग है या फिर व्हाइट फ्लाई है? कौन सा इंसेक्ट है ये जो आपको फोटोग्राफ में दिख रहा है? देखो भाई कमलकांत अपनी अटेंडेंस रोज लगा लेते हैं, मैम मैंने लाइक कर दिया, मेरा काम खत्म हुआ, मेरा धर्म पूरा हुआ। सो बी लाइक कमलकांत। अब ये बताइए फटाफट से भाई, आईसीएआर का रिजल्ट कब आएगा, ये मैम को कैसे पता होगा, बताओ जरा। देखिए जो भी आप लोगों को ये ज्ञान बांटते हैं ना कि इसका रिजल्ट ये आ जाएगा, इसका कट ऑफ ये निकल जाएगा, इट्स जस्ट एन एस्टिमेशन। वो प्योर एस्टिमेशन होती है, उनकी इंट्यूशन होती है, उनके पास कोई सोर्स नहीं होते हैं। मेरी किसी सीईओ से बात नहीं होती है कि मैं आपको एग्जैक्टली बताऊं किस डेट को आएगा। सो इन चीज़ों को इतना सीरियसली मत लिया कीजिए।
समझ नहीं आ रहा, वेरी बैड भैया, ये वाइट फ्लाई है, मुझे लगा इसको सब पहचान लेंगे, तो ये वाइट फ्लाई है, ठीक है। तो वाइट फ्लाई वैसे भी काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है आजकल, किसी से इसका सोल्यूशन मिल नहीं रहा, आप कोई सा भी केमिकल स्प्रे कीजिए इस पर कोई असर होता ही नहीं है। तो ये कौन सी है? वाइट फ्लाई है। यस, तो आ, दामिनी, हाँ दामिनी ने पहचान लिया है कि ये वाइट फ्लाई है। जैसिड्स ऐसे नहीं दिखते हुए, जैसिड्स की फोटो मैं आप लोगों को दिखा चुकी हूँ, वो ट्रांसपेरेंट ग्रीन कलर के होते हैं, ठीक है। तो ये वाइट फ्लाई है। चलिए तो पढ़ते हैं इस ऑर्डर के बारे में। इस ऑर्डर में आप देखेंगे कि इनकी आईज जो है कंपाउंड आईज होती हैं, वेल डेवलप्ड होती हैं। ऑसिलाई अगेन इसमें एब्सेंट होती है। ऑसिलाई अभी तक सिर्फ कॉरिडी में प्रेजेंट थी और सभी में एब्सेंट है, है ना। Apterous form but two three in winged form. तो इसमें कुछ तो एपेटेरस होते हैं जिनके पास विंग्स प्रेजेंट नहीं होते, लेकिन कुछ विंग वाले इंसेक्ट भी जो है इस फैमिली में फॉल करते हैं। Antenna is well developed, antenna इसमें वेल डेवलप्ड होता है और तीन से दस सेगमेंट तक हो सकता है, यानी कि छोटा भी हो सकता है, लंबा भी हो सकता है। Mouth parts are piercing and sucking type, ऐसे ही माउथ पार्ट्स पिछले में प्रेजेंट थे, हेट्रोप्टेरा में प्रेजेंट थे। और they have rostrum arising from the back of the head. तो रोस्ट्रम मैं आपको बता चुकी हूँ, this is a back beak like structure जो, जो पियर्सिंग के काम आता है, है ना, छेद करने के काम आता है। चलिए, thoracic segments generally fused together and not distinguishable. देखिए ये जो आपका फीचर है ये दूसरे फैमिलीज में प्रेजेंट नहीं है। इसके थोरेसिक सेगमेंट्स जो है एक दूसरे के साथ फ्यूज हो जाते हैं, यानी कि ऊपर से अगर हम देखेंगे तो थोरेसिक सेगमेंट्स हमको अलग-अलग नहीं दिखते, नॉट डिस्टिंग्विशेबल, आपको वो पूरी एक ही सेगमेंट दिखाई देगी। तो तीनों सेगमेंट जो है एक दूसरे के साथ फ्यूज हो जाती हैं। जैसे आप एक्सेल में अपने सेल्स जो है मर्ज करते हैं तो वो एक बड़ा सेल बन जाता है, तो उसी तरीके से इसके जो, अ, थोरैक्स है उसके जो सेगमेंट्स हैं वो फ्यूज हो जाते हैं, आपको अलग-अलग लाइंस दिखाई नहीं देती, पूरा एक ही यूनिट दिखाई देता है। वैक्स ग्लैंड्स और honey, uh, tubes usually well developed, इसमें वैक्स ग्लैंड जो है प्रेजेंट होते हैं या हनी ड्यू ट्यूब्स जो है प्रेजेंट होती हैं, जिनके थ्रू, अ, वैक्स ग्लैंड के थ्रू या हनी ड्यू के थ्रू एक चिपचिपा पदार्थ जो है निकलता है। And usually undergo simple metamorphosis, और ये सिंपल मेटामॉर्फोसिस में जाते हैं। तो हेट्रोप्टेरा और होमोप्टेरा में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, केवल इनकी थोरेसिक सेगमेंट जो है फ्यूज हो चुकी है और इनमें हनी ड्यू होता है। तो एफिड्स में और व्हाइट फ्लाई में जिस भी प्लांट पर लग जाती है, आप सभी लोगों ने देखा होगा, वो प्लांट जो है काला पड़ने लग जाता है, उस पर ऐसा हो जाता है जैसे कि धुआं का जो है राख जमने लगा है। या किसी ने घर में काजल बनाया हो कभी, दीपक जलता हुआ दीपक के ऊपर कुछ भी रखेंगे तो क्या होगा, धूप, जो धुआं है वो उसके ऊपर जमा होती जाएगी और वो बर्तन काला हो जाता है। तो उसी तरीके से ये हनी ड्यू सिक्रेशन करते हैं, which is a black colour का सब्सटेंस जो धीरे धीरे आपकी लीफ पर जमने लग जाता है और प्लांट जो है ब्लैक कलर का नजर आने लगता है, जैसे उसके ऊपर राख जम गई हो। क्योंकि ये सब्सटेंस आपके प्लांट के ऊपर जम जाता है, उसकी वजह से फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी जो है कम हो जाती है, जिसकी वजह से प्लांट को सफ़र करना पड़ता है। चलिए, so moving to the next one, इसमें फैमिली कौन सी आती है? इसमें फैमिली आती है सिकाडी डेली फैमिली। तो सिकाडी फैमिली जो है इसमें आपके जेसिड्स और लीफ हॉपर्स फॉल करते हैं। तो ये क्या है? ये आपका लीफ हॉपर है, है ना। तो ये ग्रास हॉपर से छोटा होता है साइज में काफी और ग्रीन कलर का होता है अक्सर। तो ये लीफ हॉपर है और जेसिड जो है आपकी सिकाडी डेली फैमिली से बिलोंग करते हैं। इनकी शेप जो है सिलेंडर शेप के होते हैं, जनरली टेपरिंग होते हैं पोस्टीरियर से, यानी कि इस शेप के होते हैं, फिश शेप के होते हैं ना, तो पीछे से टेपरिंग होते हैं और सिलेंडर शेप के होते हैं। एंटीना जो है माइन्यूट ब्रिसल लाइक इसमें जो है स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं इसके एंटीना में। वन और two rows of small spines are present in the hind tibia. Hind tibia यानी कि पीछे के जो लेग्स है उसमें जो टीबिया रीजन है उसमें कुछ छोटे छोटे स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं जो ऑफ कोर्स इसको जो है सेल्फ डिफेंस में काम आते होंगे, है ना। तो हिंड टीबिया में जो है स्मॉल स्मॉल स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं। Both young ones and adults have the characteristic habit of running sidewards or diagonally. तो भैया ये आपके जो ये जेसिड्स हैं और लीफ हॉपर्स हैं, इनको सीधा चलना नहीं आता है, तो ये डायगनली रन करते हैं या फिर साइडवर्ड रन करते हैं। तो इनको सीधा चलना नहीं आता, ये थोड़े से पगले पगले से बच्चे हैं। तो इनका नाम क्या है? जेसिड्स और लीफ हॉपर्स, जो सिकाडी डेली फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो सिकाडेलिडी से क्या समझ आता है? कुछ सिगरेट जैसा सा जो है इसमें फीलिंग आएगी आपको। तो ये सिगरेट जैसी जो फीलिंग है, तो सिगरेट पी के इनको नशा हो गया है, जिसके कारण ये सीधा नहीं चल पा रहे हैं, या तो डायगनली चलते हैं या फिर साइडवर्ड चलते हैं। तो ये इनकी यूजुअल हैबिट होती है, ठीक है। चलिए चलते हैं अगली स्लाइड पर। They are very important vectors of viral disease. Viral disease में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वेक्टर्स जो है होते हैं जैसिड्स और आपके leaf hoppers. Ovipositors are well developed, adapted to For lacerating plant tissues for egg laying. तो ये भी जो है एग ले डायरेक्टली प्लांट टिश्यूज में करता है, so that they are more safe and protected. Many excrete honeydew through anus. Honeydew secretion कहाँ से होता है? एनस से होता है। और इसकी वजह से क्या होता है मैं आपको बता चुकी हूँ, ये प्लांट पर जमने लगता है, जिसकी वजह से प्लांट की फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी जो है वो डिक्रीज हो जाती है और जिसके कारण हमें यील्ड से, यील्ड की कमी से जो है सफ़र करना पड़ता है। सो दैट्स, uh, आज के लिए इतना काफ़ी रहेगा। हेमिप्टेरा हमने ऑलमोस्ट, uh, हेमिप्टेरा में दो ऑर्डर हैं, हेट्रोप्टेरा एंड होमोप्टेरा। तो हेट्रोप्टेरा हमने पूरा कर लिया है, होमोप्टेरा की एक फैमिली हमने की है और अभी इसकी पिक्चर बाकी है, ये कंप्लीट नहीं हुआ है, तो इसकी बाकी की पिक्चर हम कल देखेंगे। कल क्यों देखेंगे, परसों देखेंगे, कल तो संडे है। तो इसकी बाकी की पिक्चर जो है हम देखेंगे अगली क्लास में। तो अगली क्लास में हम अपना होमोप्टेरा ऑर्डर को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। अगर एक दिन में सब कुछ पढ़ेंगे तो दिमाग से धीरे-धीरे सब कुछ चला जाएगा, और मैम बिल्कुल नहीं चाहती कि दिमाग से सब कुछ धीरे-धीरे चला जाएगा, क्योंकि हमें सब रिटेन करना है, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन से आपके कुछ क्वेश्चन तो आते ही हैं, इसकी फैमिली कौन सी है, इसका ऑर्डर कौन सा है, तो आपको इनके एग्जाम्पल्स याद करने हैं, फीचर्स याद करने की ज़रूरत नहीं है। फीचर्स हमें एक कहानी प्रोवाइड कर देते हैं जिसके हेल्प से हम इनको याद कर पाते हैं, इसमें ऐसा ऐसा होता था, तो वो चीज़ जो है हमें कहानी और बेस प्रोवाइड करती है। बाकी फीचर्स आपसे कहीं भी किसी भी एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे, आपसे डायरेक्टली एग्जाम्पल्स पूछे जाएंगे। So that's all for today's, uh, session. Class पसंद आई हो, do like the class, subscribe the channel and share it with your friends. And आप सभी लोगों का अड्डा पर 80% ऑफ चल रहा है, तो उस 80% ऑफ का जो है फुल इस्तेमाल कीजिए। You can have your batches, अगर आप हमारे साथ एनरोल करना चाहें तो बैचेस के लिए आज सही मौका रहेगा। कोड क्या लगाना है? कोड लगाना है वाई फोर फोर एट, चार प्लस चार आठ होते हैं, ए फोर एग्रीकल्चर होता है। Okay, good bye, thank you so much, take care, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए and happy Sunday from my side. Good bye.